नमस्कार आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल CG News Spotlight पर। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो लाइक कर दीजिए। सचिवों ने बताया कि फर्जी प्रमान पत्रों वाले 279 लोगों पर कार्रवाई की गई और इसमें से कुछ कर्मचारियों को बर्खास्त किया गया है। कुछ प्रक्रणों पर कार्यवाही प्रक्रियाधीन है और कुछ मामले हाई कौर्ट में स्टे हैं।